क्या दोस्तों आपको पता है हाल ही में सुर्खियों में रहे भरत पन्नू का संबंध किससे है? प्रतिवर्ष विश्व पार्किंसन दिवस कब मनाया जाता है? टी ट्वेंटी क्रिकेट में बतौर कप्तान 6000 रन बनाने वाले क्रिकेटर कौन बन गए हैं? ऐसे ही तेरह बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का बोले तो 12 अप्रैल 2021 का Current Affairs का वीडियो तैयार किया है। क्वालिटी की दृष्टि से बेस्ट यह वीडियो आप लास्ट तक देखें। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि जब भी हम नई वीडियो हमारे चैनल पर डाले तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले। चलिए बिना वक्त गंवाए हम स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। ओहमदो महामदो कहां के प्रधानमंत्री बने? पहले तो नाम थोड़ा डिफिकल्ट है, एक बार फिर से पढ़ लीजिए। ओहमदो महामदो कहां के प्रधानमंत्री बने? तो यह महानुभाव नाइजर देश के प्रधानमंत्री बने, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है नाइजर देश। नाइजीरियाई राष्ट्रपति मोहम्मद बजोम ने अपने नए मंत्रिमंडल के अध्यक्ष के लिए देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में अहमदो महामदो को नियुक्त किया। तो यहां आपको दो महानुभावों के नाम याद रखने हैं। नाइजर देश के राष्ट्रपति का नाम क्या है? मोहम्मद बजोम, इमेज में आप देख सकते हैं। और उन्होंने प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किसको किया है? तो इस महानुभाव का नाम है अहमदो महामदो, वो बन गए हैं नाइजर देश के प्रधानमंत्री। अहमदो महामदो ने पहले वित्त और खनन विभाग के प्रभारी मंत्री के रूप में कार्य किया था। वह 2015 और 2021 के बीच पूर्व राष्ट्रपति महामदो इस्सोफो के स्टाफ के प्रमुख भी थे और वो बन गए हैं अब नाइजर के प्रधानमंत्री। तो आप पहले तो मैप में देखिए कि नाइजर हमारी पृथ्वी पर कहां पड़ता है, तो यहां नाइजर, नाइजर के अगल-बगल में कौन-कौन से देश स्थित है? तो अल्जीरिया, माली, नाइजीरिया और चाड, चार देशों से जुड़ा हुआ है यह नाइजर देश, जिसकी कैपिटल का नाम है नियामे। क्या? नियामे। और नाइजर की करेंसी है पश्चिमी अफ्रीकी सीएफए फ्रैंक। और नाइजर देश का नाम नाइजर नदी से पड़ा है। नाइजर के राष्ट्रपति जैसा कि मैंने आपको बताया मोहम्मद बजोम, और नाइजर के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है अहमदो महामदो को। तो दोस्तों इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूं। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में विश्व पार्किंसन दिवस कब मनाया गया? प्रतिवर्ष वर्ल्ड पार्किंसन डे मनाया जाता है 11 अप्रैल को, यानी कि कल ही 11 अप्रैल को विश्व पार्किंसन दिवस मनाया गया। लेकिन यह पार्किंसन क्या है? एक बीमारी है। जो भी व्यक्ति 40 या 60 साल का हो जाता है उनके बाद यह पार्किंसन की बीमारी लागू होती है। और यह क्या है? तो आपकी जो सोचने की, याद रखने की याददाश्त है वो कम हो जाती है। इसी तरह की यह पार्किंसन बीमारी है। यहां पर इमेज को पढ़िए। वर्ल्ड पार्किंसन डे कब मनाया जाता है? 11 अप्रैल को। तो वर्तमान समय दुनिया भर में एक करोड़ से अधिक लोग पार्किंसन से ग्रस्त है, यानी कि पूरे विश्व में इस बीमारी से ग्रसित लोगों की संख्या है एक करोड़। और इसके इलाज के लिए कई दवाइयां भी उपलब्ध है। और पार्किंसन के कारण चलने फिरने की गति धीमी पड़ जाती है, मांसपेशियां सख्त हो जाती है और शरीर में कंपन की समस्या पैदा हो जाती है। तो इसी तरह के लक्षण हमारे शरीर में दिखाई पड़ते हैं। पार्किंसंस रोग एक प्रोजेक्टिव न्यूरोलॉजिकल विकार है और इस बीमारी का नाम जेमी पार्किंसंस के नाम पर रखा गया है। इमेज में आप देख सकते हैं। तो इस व्यक्ति का नाम आपको याद रखना है क्योंकि इस महानुभाव के नाम पर विश्व लेवल पर यह दिवस मनाया जाता है, विश्व पार्किंसंस डे। तो यह महानुभाव की बात करें तो डॉक्टर जेमी पार्किंसंस पहले व्यक्ति थे जिन्होंने साल 1817 में ही इसी बीमारी के लक्षणों को नोटिस कर लिया था और उनका जन्म 11 अप्रैल को हुआ था, इसीलिए विश्व पार्किंसंस दिवस 11 अप्रैल को ही मनाया जाता है। यहाँ इमेज में देखिए दोस्तों, इस महानुभाव का नाम है जेमी पार्किंसन और उनका जन्म दिवस ही विश्व पार्किंसन दिवस मनाया जाता है। और जब यहाँ इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन आया है तो अप्रैल में हमने कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए, आपको मैं फिर से रिमाइंडर करा रहा हूं, आपको याद है तो मेरे साथ-साथ बोलिए। सबसे पहले आया एक अप्रैल। एक अप्रैल को प्रतिवर्ष ओडिशा का स्थापना दिवस यानी कि उत्कल दिवस के रूप में मनाया जाता है। और एक अप्रैल को ही मूर्ख दिवस यानी कि अप्रैल फुल डे मनाया जाता है। और एक अप्रैल को ही हमारी केंद्रीय bank reserve bank of India का स्थापना दिवस भी मनाया जाता है। उसके बाद आया दो अप्रैल। दो अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया जाता है और तीन अप्रैल को राज्यसभा दिवस मनाया गया। चार अप्रैल को माइक्रोसॉफ्ट का स्थापना दिवस मनाया जाता है। और आगे बात करें तो चार अप्रैल को ही अंतरराष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस मनाया जाता है। उसके बाद आया पांच अप्रैल। पांच अप्रैल को अंतरराष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस मनाया गया। उसके बाद आया छह अप्रैल। छह अप्रैल भारतीय जनता पार्टी का स्थापना दिवस है और 6 अप्रैल को ही संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंतरराष्ट्रीय खेल विकास और शांति दिवस मनाया गया। और प्रतिवर्ष 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है क्योंकि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल को हुई थी।
और उसके बाद आया 9 अप्रैल। 9 अप्रैल को सीआरपीएफ का शौर्य दिवस मनाया गया। 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया गया। 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाया गया। हमारे कस्तूरबा गांधी जी का जन्म दिवस राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आज 12 अप्रैल को विश्व पार्किंसन दिवस मनाया जा रहा है। और अब बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की। हाल ही में चीन सरकार ने निम्न में से किस कंपनी पर पौने तीन अरब डॉलर का जुर्माना लगाया है? चीनी सरकार ने हाल ही में अलीबाबा कंपनी पर, किस अलीबाबा कंपनी पर पौने तीन अरब डॉलर का जुर्माना लगाया? यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है अलीबाबा। अलीबाबा के मालिक कौन है? जैक मा। इमेज में आप देख सकते हैं एशिया के दूसरे नंबर के सबसे धनी व्यक्ति कौन? अलीबाबा के यह मालिक। तो चीन सरकार ने दुनिया की सबसे बड़ी ऑनलाइन खुदरा कारोबार कंपनी अलीबाबा पर पौने तीन अरब डॉलर का जुर्माना लगाया है। और रीजन क्या है? आरोप है कि इस कंपनी ने कई वर्षों तक बाजार में अपनी मजबूत स्थिति का दुरुपयोग करते हुए कुछ विक्रेताओं को अन्य प्लेटफॉर्मों पर जाने से रोका है और इसीलिए चीनी सरकार ने आरोप लगाते हुए यह जुर्माना भी लगाया है। और जैक मा कौन है? तो चीन के उद्योगपति है और अलीबाबा ग्रुप होल्डिंग लिमिटेड के संस्थापक भी है अलीबाबा। और अलीबाबा का एक फेमस कोट्स जो हमें मोटिवेशन की ओर ले जाता है, वो फेमस कोट्स में आज आपके सामने पढ़ना चाहूंगा। अगर आप हार नहीं मानते हैं, अगर आप हार नहीं मानते हैं तो आपके पास एक और मौका होता है। हार मान लेना सबसे बड़ी असफलता है। हार मान लेना सबसे बड़ी असफलता है। और जब चीन सरकार ने जुर्माना लगाया है अलीबाबा पर, तो चीन की कैपिटल का नाम क्या है? बीजिंग। चीन की करेंसी का नाम है रेनमिनबी। चीन के राष्ट्रपति है शी जिनपिंग। और चीन विश्व की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और यह संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य भी है और यह विश्व का सबसे बड़ा निर्यातक और दूसरा सबसे बड़ा आयातक देश है और एक मान्यता प्राप्त नाभिकीय महाशक्ति भी है चीन। चौथा क्वेश्चन, हाल ही में इजरायल द्वारा लाल सागर में खड़े किस देश के मालवाहक पोत एम वी साविज पर हमला कर दिया गया? हाल ही में इजरायल देश द्वारा लाल सागर में खड़े, इमेज में आप देख सकते हैं यह है रेड सी, यानी कि लाल सागर में यहां पर खड़े एक देश के मालवाहक पोत जिसका नाम था एम वी साविज, उन पर हमला कर दिया गया इजरायल देश के द्वारा। और किस देश का यह मालवाहक पोत था? ईरान देश का। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ईरान। ईरान का यह मालवाहक पोत आप इमेज में देख सकते हैं। यह हमला उस समय किया गया है जब ईरानी अधिकारी ईरान के परमाणु गतिविधियों पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से तैयारी की गई और संयुक्त व्यापक कार्रवाई योजना की बहाली पर बातचीत करने के लिए वियना में एकत्रित हुए। उस वक्त यह इजराइल देश ने ईरान के इस मालवाहक पोत पर हमला कर दिया। लाल सागर एक अर्ध संलग्न उष्णकटिबंधीय बेसिन है जो उत्तर पूर्व में अफ्रीका, पश्चिम और पूर्व में अरब प्रायद्वीप से घिरा हुआ है। यह मैप में देखिए, यह है रेड सी। रेड सी से यहाँ आगे बढ़ते हुए यहाँ पर है स्वेज कैनाल, और स्वेज कैनाल में हाल ही में दोस्तों एक मालवाहक पोत फंस गया था, जिसके कारण कई दिनों तक यहाँ मालवाहक पोतों की कतार लगी थी, यानी कि रुकावट पैदा हो गई थी। और यहाँ पर है भूमध्य सागर, यानी कि भूमध्य सागर और रेड सी को जोड़ने का काम करती है यह स्वेज कैनाल, जिसके अगल बगल में कौन कौन से देश स्थित है, तो यहाँ पर है इजराइल देश, और इजराइल देश ने हाल ही में यहाँ पर खड़े इस मालवाहक पोत पर हमला कर दिया था। और अकाबा की खाड़ी स्वेज की खाड़ी से अलग हो जाती है, जो स्वेज नहर के माध्यम से भूमध्य सागर से जुड़ती है। और यहाँ ईरान देश के मालवाहक पोत पर हमला किया गया है। तो मैप में देखिए, यहाँ पर है ईरान, और ईरान यहाँ पर है हमारा इंडिया, इंडिया से आगे बढ़ते हुए पाकिस्तान, और यहाँ पर है यह ईरान। ईरान की कैपिटल का नाम है तेहरान, ईरान के राष्ट्रपति है हसन रूहानी, और ईरान की करेंसी है ईरानियन रियाल। और ईरान का प्राचीन नाम क्या था? फारस। और क्षेत्रफल की दृष्टि से यह विश्व में 18वें नंबर पर आता है ईरान देश। पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में भारत में कितने दिन का विशेष अभियान टीका उत्सव आयोजित किया गया? भारत देश में हाल ही में 11 अप्रैल से 14 अप्रैल यानी कि 4 दिनों का एक विशेष अभियान आयोजित किया गया है, जिसका नाम है टीका उत्सव। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी, 4 दिनों तक यह टीका उत्सव चलेगा। इस इमेज को पढ़िए, क्या लिखा है? टीका उत्सव महारोग से जिंदगी बचाने का वैक्सीन उत्सव है यह टीका उत्सव। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ने मुख्यमंत्रियों की समीक्षा बैठक में कोविड से बचाव तथा टीकाकरण पर जोर देते हुए 11 अप्रैल से 14 अप्रैल तक टीका महोत्सव मनाने की बात कही है। और 11 अप्रैल और 14 अप्रैल किस महानुभाव का जन्म दिवस है? तो 11 अप्रैल ज्योतिबा फुले जी जयंती मनाई गई, तो 14 अप्रैल को हम बाबा साहेब अंबेडकर जयंती मनाएंगे। और इस साल राष्ट्रीय अवकाश भी घोषित किया गया है बाबा साहेब अंबेडकर की जयंती को। तो इस उत्सव का मकसद देश में ज्यादा से ज्यादा लोगों को टीका लगवाने के लिए प्रेरित करना है। 11 अप्रैल यानी कि ज्योतिबा फूले जयंती से हम देशवासी टीका उत्सव की शुरुआत कर रहे हैं और ये टीका उत्सव 14 अप्रैल यानी बाबा साहेब आम्बेडकर जयंती तक चलेगा, 4 दिनों तक यह चलेगा। और दोस्तों कोई भी डाउट नहीं है, एकदम टीका लगाना सेफ है। मैंने दोनों डोज ले लिए हैं, लेकिन कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। यदि आप यंग है तो लगा ही लीजिए।
छठा क्वेश्चन, हाल ही में पर्यटन मंत्रालय ने किस केंद्र शासित प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए तीन दिन का व्यापक कार्यक्रम आयोजित किया है? पर्यटन मंत्रालय ने, हमारे केंद्र सरकार के पर्यटन मंत्रालय ने एक केंद्र शासित प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए तीन दिवसीय व्यापक कार्यक्रम आयोजित किया। केंद्र शासित प्रदेश का नाम है जम्मू कश्मीर। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है जम्मू कश्मीर। और यहाँ क्या लिखा है पढ़िए, कश्मीर की पर्यटन क्षमता का उपयोग स्वर्ग में एक और दिन। जी हाँ, स्वर्ग में एक और दिन, और यह 11 से 13 अप्रैल 2021 के बीच श्रीनगर में आयोजित किया गया है। पर्यटन मंत्रालय श्रीनगर में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कल से तीन दिन का व्यापक कार्यक्रम आयोजित किया है, 11 अप्रैल से 13 अप्रैल तक। और इसका मुख्य विषय क्या है? जम्मू कश्मीर की पर्यटन क्षमता का फायदा उठाना है। और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? तो मनोज सिन्हा, इमेज में आप देख सकते हैं। और हमारे केंद्रीय पर्यटन राज्य मंत्री कौन है? प्रहलाद सिंह पटेल। दोनों ने इस कार्यक्रम के उद्घाटन के अवसर पर प्रतिनिधियों को संबोधित भी किया। और पर्यटन मंत्रालय इस कार्यक्रम का आयोजन किसके सहयोग से कर रहा है? पर्यटन मंत्रालय जम्मू कश्मीर के पर्यटन विभाग, भारतीय उद्योग और वाणिज्य मंडल परिसंघ यानी कि फिक्की तथा इंडियन गोल्फ टूरिज्म एसोसिएशन, इन तीनों के संयुक्त उपक्रम से पर्यटन मंत्रालय इस कार्यक्रम का आयोजन कर रहा है। और इसका उद्देश्य जम्मू कश्मीर की पर्यटन संबंधी असीम संभावनाओं का प्रदर्शन और विकास करना है। सातवां क्वेश्चन, हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में बतौर कप्तान 6000 रन किसने पूरे किए? टी ट्वेंटी क्रिकेट में बतौर कप्तान 6000 रन पूर्ण करने वाले हमारे देश के कप्तान विराट कोहली बन गए हैं। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है विराट कोहली। इमेज में आप देख सकते हैं हाथ में बल्ला लेते हुए दिग्गज बल्लेबाज विराट कोहली ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में बतौर कप्तान 6000 रन पूरे कर लिए हैं। कोहली ने एक पारी में 6000 रन कप्तान के तौर पर पूरे कर लिए। और इस मामले में दूसरे नंबर पर धोनी है, उन्होंने टी ट्वेंटी में बतौर कप्तान 5872 रन बनाए हैं। और वैश्विक लेवल की बात करें तो पहले तो हम कोहली की बात कर ले। कोहली टी ट्वेंटी में 10,000 रन बनाने से सिर्फ 236 रन दूर है। कोहली टी ट्वेंटी में 10,000 रन बनाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज होंगे जब यह 236 रन बना लेंगे। और वैश्विक लेवल पर 10,000 से रन ज्यादा बना लिए हैं टी ट्वेंटी में यह इस महानुभाव ने, आप पहचानते ही होंगे। ओवरऑल टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर क्रिस गेल के नाम दर्ज है और उन्होंने 416 मैचों में 13,720 रन बनाए हैं। आठवां क्वेश्चन, हाल ही में सतीश कौल का निधन हो गया, वे कौन थे? सतीश कौल का निधन हो गया, वो एक जाने माने अभिनेता थे जिसका हाल ही में देहांत हो गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है सतीश कौल, बोले तो एक जाने माने अभिनेता। इमेज में आप देख सकते हैं अमिताभ बच्चन, दिलीप कुमार के साथ काम कर चुके मशहूर अभिनेता सतीश कौल का निधन हो गया। वह कोरोना वायरस से संक्रमित थे। 1974 से उन्नीस सौ अट्ठानबे तक सतीश ने 300 से ज्यादा फिल्मों में काम किया और सतीश कौल ने महाभारत में देवराज इंद्र का किरदार निभाया था। इमेज में आप देख सकते हैं देवराज इंद्र का किरदार भी निभाया था सतीश कौल ने महाभारत सीरियल में। और सतीश कौल की फिल्मों की बात करें तो उन्हें कर्मा, राम लखन, प्यार तो होना ही था, आंटी नंबर वन जैसी फिल्मों में काम किया है। नवा क्वेश्चन, सबसे कम दिनों में 10 करोड़ से अधिक कोविड टीके लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया? सिर्फ 85 डेज यानी कि 85 दिनों में 10 करोड़ से अधिक कोविड टीके लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है हमारा भारत देश। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी भारत। देशव्यापी कोविड टीकाकरण इस वर्ष 16 जनवरी से शुरू हुआ था और स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि भारत में टीके लगाने की दर सबसे तेज है और केवल 85 दिनों के अंदर 10 करोड़ टीके लगाए गए। और विश्व के अन्य देशों की तुलना करें तो अमेरिका में 85 दिन की अवधि में 9 करोड़ 20 लाख टीके लगाए गए, जबकि चीन में इसी अवधि में 6 करोड़ 10 लाख वैक्सीन डोज दी गई थी। यानी कि सबसे कम दिनों में सबसे अधिक लोगों ने कोविड वैक्सीन ली है, ऐसा हमारा भारत देश सबसे आगे बढ़ रहा है। दसवां क्वेश्चन, जल शक्ति मंत्रालय ने त्रिपुरा में कब तक सभी ग्रामीण घरों में पाइप के जरिए पानी की सुविधा उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा है? हमारे जल शक्ति मंत्रालय ने त्रिपुरा राज्य में 2023 तक, कब तक? वर्ष 2023 तक सभी घरों में पाइप के जरिए पानी की सुविधा उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी। त्रिपुरा के लगभग 8 लाख ग्रामीण घरों में से 27% घरों में नल जल उपलब्ध करा दिया गया है। और जल शक्ति मंत्रालय ने बताया है कि त्रिपुरा में भी वर्ष 2023 तक सभी ग्रामीण घरों में पाइप के जरिए पानी की सुविधा उपलब्ध करा दी जाएगी। और हमारे जल शक्ति मंत्रालय के मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत। इमेज में आप देख सकते हैं। और जब यहां जिक्र किया त्रिपुरा का, तो मैप में देखिए यहां पर तीनों तरफ से बांग्लादेश से सटा हुआ यह त्रिपुरा। त्रिपुरा राज्य का गठन 21 जनवरी 1972 को हुआ। त्रिपुरा की राजधानी का नाम है अगरतला और त्रिपुरा के राज्यपाल है रमेश बैस और त्रिपुरा के मुख्यमंत्री कौन है? बिप्लब कुमार देब। इमेज में आप देख सकते हैं।
ग्यारहवां क्वेश्चन, भगवान हनुमान का जन्म कहाँ हुआ था? भगवान हनुमान जी की जन्म जयंती कब मनाई जाती है वो मैं आज आपको पूछना चाहूंगा। यदि आपको आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। भगवान हनुमान जी का जन्म तिरुमाला की पहाड़ियों पर हुआ था, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, तिरुमाला की पहाड़ियों पर भगवान हनुमान जी का जन्म हुआ था। भगवान राम के भक्त हनुमान जी का जन्म तिरुमाला की पहाड़ियों पर। लेकिन यह क्वेश्चन सुर्खियों में क्यों आया, इसके पीछे की वजह भी मैं आज आपको बताने जा रहा हूं। तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम ने कहा है कि 13 अप्रैल को सबूत आधारित एक किताब जारी की जाएगी, जिससे प्रमाणित होगा कि भगवान हनुमान जी का जन्म तिरुमाला की सात पवित्र पहाड़ियों में से एक पर हुआ था और ये पहाड़ी श्री वेंकटेश्वर स्वामी श्राइन का घर है। और तेलुगु नव वर्ष के अवसर पर विद्वानों की एक समिति खगोलीय, युगीन, वैज्ञानिक और पौराणिक प्रमाण वाली किताब जारी करेगी, जिससे साबित होगा कि भगवान हनुमान जी का जन्म तिरुमाला की पहाड़ियों पर हुआ था। और टीटीडी के कार्यकारी अधिकारी के एस जवाहर रेड्डी ने पिछले साल दिसंबर में पिछले साल दिसंबर में विद्वानों की एक उच्च स्तरीय समिति गठित की थी और इस समिति का काम यह अध्ययन करना और सबूत जुटाना था कि सात पहाड़ियों में से एक यानी कि अंजनाद्रि पर ही भगवान हनुमान जी का जन्म हुआ था, यानी कि यह सात पहाड़ियों में से एक जिसका नाम है अंजनाद्रि, तो इस पहाड़ी पर भगवान हनुमान जी का जन्म हुआ था। बारहवां क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रहे भरत पन्नू का संबंध निम्न में से किससे है? सुर्खियों में रहे हैं भरत पन्नू इसीलिए क्योंकि हाल ही में दो Guinness book of world record अपने नाम किया है, यानी कि भरत पन्नू का संबंध है साइकिलिंग से। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी साइकिलिंग। और इमेज में आप देख सकते हैं भरत पन्नू कौन है? भारतीय सेना के लेफ्टिनेंट कर्नल। भारतीय सेना के लेफ्टिनेंट कर्नल भरत पन्नू ने अक्टूबर 2020 से अपने सबसे तेज एकल साइकिलिंग करतब के लिए दो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड अर्जित किए हैं। पहला रिकॉर्ड तब बनाया गया जब लेफ्टिनेंट कर्नल भरत पन्नू ने 10 अक्टूबर 2020 को लेह से मनाली, जिसकी दूरी कितनी है 472 किलोमीटर की दूरी तक केवल 35 घंटे और 25 मिनट में साइकिल चलाई थी। इमेज में आप देख सकते हैं यह Guinness book of world records में नाम दर्ज किया गया है भरत पन्नू का, और यहां पर नाम भी लिखा है, यहां ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपके सामने रखा है।
और लेफ्टिनेंट कर्नल भरत पन्नू ने 5942 किलोमीटर लंबा स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग बनाते हुए एक दूसरा रिकॉर्ड बनाया है, जो दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को 14 दिनों 23 घंटे बावन मिनट में जोड़ता है। यानी कि यह जो स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग है जिसकी लंबाई है 5942 किलोमीटर, और भरत पन्नू ने यह रास्ता सिर्फ 14 दिनों 23 घंटे और बावन मिनट में पूरा कर लिया। तेरहवां क्वेश्चन, दुनिया का पहला माइक्रो सेंसर आधारित विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर किसने लॉन्च किया है? माइक्रो सेंसर आधारित विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर हाल ही में लॉन्च किया है हमारे शिक्षा मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक ने। इमेज में आप देख सकते हैं इस डिवाइस को जिसको लॉन्च किया है हमारे शिक्षा मंत्री ने। इमेज में आप देख सकते हैं रमेश पोखरियाल निशंक को। इस माइक्रो सेंसर आधारित विस्फोटक ट्रेस डिटेक्टर को नैनो स्निफर कहा गया है। क्या नाम रखा गया है? Nano sniffer. ETD को नैनो स्निफर टेक्नोलॉजी एक आईआईटी बॉम्बे इंक्यूबेटेड स्टार्टअप द्वारा विकसित किया गया है और यह डिवाइस 10 सेकंड से भी कम समय में विस्फोटक का पता लगा सकता है। कितने? 10 सेकंड से भी कम समय में विस्फोटक का पता लगा सकता है यह नैनो स्निफर। और यह विभिन्न वर्गों में विस्फोटकों की पहचान और वर्गीकरण भी कर सकता है। और नैनो स्निफर सैन्य, पारंपरिक और घर में बने विस्फोटक के सभी वर्गों का पता लगा सकता है। और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, आईपीएल 2021 क्रिकेट टूर्नामेंट के 14वें संस्करण का फाइनल मुकाबला कहां खेला जाएगा? 2021 में आईपीएल का यह 14वां संस्करण शुरू हो चुका है, जिसका फाइनल मुकाबला खेला जाएगा दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में, जो अहमदाबाद में स्थित है। और आपको नाम पता है, नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम। ओके, इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन सी। लगभग सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। इनमें से कुछ फ्रेंड के नाम लेना चाहूंगा तो वो है विक्टर बोदार, पावन मनीषा, कालसी मावे, राघवेंद्र मौर्य, संजय कुमार, पवन लगाद, नीलेश किकर, गायकवाड़ दीपक। इन सभी दोस्तों ने इसका सही आंसर दिया है अहमदाबाद। पारगी अनिल, कीर्ति भोये, भावना तड़वी। भावना तड़वी की एक खास बात है कि अर्ली मॉर्निंग में जब भी वीडियो पब्लिश होता है तो वो देखने के लिए तैयार रहती है। सुबह 4 बजे सबसे पहले कमेंट लिखने वाली कोई सब्सक्राइबर फ्रेंड है तो वो है भावना तड़वी जी। अभिनंदन। राजेश ठाकुर, राहुल देवड़ा, तेजस प्रजापति, किरण भाई, भाविका भवानी, इन सभी दोस्तों का आंसर बिल्कुल सही है। किप साकरिया फ्रॉम सुरेंद्र नगर से, कल्पेश चौहान, तेजस राठौड़, लवकुश शाह, हृदय कुमार, जाखट प्रदीप, आसिफ मिर्जा और संजय प्रजापति। सभी दोस्तों को दिल से धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर। रॉकेटरी नामक फिल्म किसके जीवन पर आधारित है? इमेज में आप देख सकते हैं इस फिल्म का पोस्टर जो रिलीज हो गया है हाल ही में। तो रॉकेटरी नामक फिल्म किसके जीवन पर आधारित है? सही ऑप्शन चुनिए और आंसर दीजिए नीचे कमेंट बॉक्स में। और वीडियो वाकई में आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तो आपके दोस्तों को इस वीडियो की लिंक फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए शेयर करना मत भूलिएगा। बस छोटी सी उम्मीद के साथ वीडियो खत्म करते हैं, फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।